मैंने ईश्वर से कहा, मेरी सारी बुराइयाँ दूर कर दो प्रभु। जैसे हम सभी अपने अपने ईश्वर, अल्लाह, जीसस, गुरु गोविंद, संत कबीर, साईं बाबा, श्री कृष्ण, श्री गणेश, दुर्गा माँ या भोलेनाथ महादेव से कहते हैं। तो ईश्वर ने कहा, नहीं, बुराइयाँ इसलिए वहाँ नहीं है कि मैं उन्हें हटा दूँ। वह इसलिए वहाँ है कि तुम स्वयं उसका प्रतिरोध करो। तब मैंने ईश्वर से कहा कि तो फिर मुझे धैर्य दो, धीरज कैसे बढ़ाते हैं? तो ईश्वर ने कहा कि धैर्य कठिनाइयों का परिणाम होता है, वह दिया नहीं जाता, सीखा जाता है। हम जो पाई बना रहे हैं उससे आने वाले कई वर्षों तक न जाने कितने लोग एक दूसरे को पाई देकर चीज़ वस्तुएं या सर्विसेज लेंगे। एक उदाहरण से समझते हैं कि जिसके पास अभी जो सोने के आभूषण या सोने का सिक्का है, वो किसी ने बहुत बहुत बरसों पहले कच्चा सोना ज़मीन में से खुदाई करके अशुद्धियों के साथ निकाला होगा, फिर उस पर कुछ प्रोसेस करके उसको शुद्ध बनाया होगा और फिर उसके सिक्के बने होंगे। उसी सिक्कों में से कुछ सिक्के समय के साथ अलग अलग व्यक्तियों की मनोकामना पूर्ण करते हुए आपके पास पहुंचे होंगे। सिक्का सोने का हो या हो सिक्का एक रुपये का, उसकी यात्रा, उसका सफ़र यही रहा होगा और काम भी उसने यही किया होगा कि अपने मालिक से दूर होकर मालिक को कुछ दिया होगा। यही सोचकर एक सच्चा पायोनियर भी श्रद्धा भाव से पाई को मोबाइल में बनाता है। इसलिए फिर से दोहराता हूँ कि हम जो पाई बना रहे हैं उससे आने वाले कई वर्षों तक न जाने कितने लोगों की मनोकामना पूर्ण होगी। देखिए, एक बात तो है कि कोई भी खरीदा हुआ क्रिप्टो, यानी जो भी अपने पसंद के क्रिप्टो आपने खरीदे हैं, उसमें ऐसा ये भाव नहीं जुड़ता है। आज नहीं तो कल उसको बेचने की ही योजना मन में बसी रहती है, है ना? कमेंट जरूर करना इस बात पर ठाकुर। कभी-कभी लगता होगा कि यार पाई की टीम कुछ नहीं कर रही, या फिर इसमें फटाफट सब कुछ बन क्यों नहीं जाता, इतना स्लो क्यों है, ऐसा सोचकर निराश होकर पाई को छोड़ देंगे। आप में से कई कंट्रीब्यूटर्स को अपनी रेफरल टीम में कुछ लोगों ने पाई बनाना छोड़ दिया ऐसा दिखता है, क्योंकि पाई का वो ग्रीन कलर का आइकन उस टीम मेंबर के सामने नहीं दिखता। पर भाई एक बात कहें कि पूरी दुनिया में पाई की सिर्फ एक ही ऐप है। ऐसा नहीं है कि दूसरे देश में पाई की ऐप अलग है और हमारे इंडिया में अलग। जो अपडेट यहाँ है वही अपडेट वहाँ है। पर चाइना में, वियतनाम में, कोरिया या नाइजीरिया के वो लोग इतने एक्टिव क्यों हैं? हर वीकेंड पर पाई के बारे में कुछ न कुछ मीटिंग या सेलिब्रेशन मनाते हुए फ़ोटो या वीडियो डालते ही रहते हैं, जिसकी वजह से लोग निराश न हों और माइनिंग की यात्रा आगे बढ़ती रहे। ऐसा इंडिया में भी हो सकता है। सभी लोग कुछ न कुछ फ़ोटो या वीडियो अपलोड करें। अरे टी शर्ट या कैप का खर्च नहीं करना है तो कोई बात नहीं, कागज़ पर पेंटिंग बनाकर भी बच्चों की या फ्रेंड्स की फ़ोटो सोशल मीडिया पर दिखाएं, ताकि दूसरों को माइनिंग करने का प्रोत्साहन मिलता रहे। हम निराश होकर बंद कर देंगे तो दूसरे देश बहुत आगे निकल सकते हैं। आप में से कई पायोनियर्स ने अब तक जान लिया है कि बिटकॉइन की टेक्नोलॉजी से पाई की टेक्नोलॉजी कहीं आगे है। तो सोचिए, एक बिटकॉइन का आज लगभग 10 साल बाद 16 लाख रुपया है, तो पाई का कितना होगा?
जैसे भूतकाल में बिटकॉइन छूट गया था। अभी भी ऐसा लगता होगा कि बिटकॉइन के बिना भी ज़िंदगी गुजर तो रही है ना। पर मित्रों, वॉलेट में एक हज़ार बिटकॉइन होते तो पूरा जीवन अलग होता, पूरा सीन अलग होता। इस बात का अंदाज़ा होते हुए भी अब पाई को क्यों नहीं माइन कर रहे हैं, इसका जवाब मन की आलस्य है और धैर्य की कमी भी है। पाई का भाव इतना होगा जितना सोच नहीं सकते, पर उसके लिए दस साल इसको कस के पकड़ना होगा। बहुत ही सावचेती पूर्वक इसे अपने वॉलेट में मजबूती से सुरक्षित रखना होगा। कहीं भी छटकने देना नहीं है इस पाई के बछड़े को, समझे? तभी तो पूरी ज़िंदगी दूध, दही, माखन और घी आराम से खा सकेंगे भैया। तो दोस्तों से मिलते रहें, पाई के साथ सेल्फी लेते रहें और सोशल मीडिया पर अपलोड करते रहें, करते रहें, करते रहें, क्योंकि अभी भी वक्त लगेगा सबको यह समझाने में क्या छिपा है पाई तेरे खजाने में। ये pi network की मॉडरेटर की पोस्ट है। यहाँ लिखा है, पाई अब सिर्फ इंटरनेट की ब्लॉकचेन पर ही नहीं बल्कि पायोनियर्स के दिल में बस चुका है। आगे एक और पोस्ट में पाई के मॉडरेटर भैया ने यह कितने भाव से लिखा है, यह समुदाय हमारी ताकत है, यह सामूहिक स्वीकृति हमारी जीत है, यह प्यार किसी भी चीज़ से परे है। ऐसा प्यार जिस तरह प्रजा एक राजा को देती है, एक बादशाह को देती है, इसी प्रेरणा से इस वीडियो के बैनर पर पाई को क्रिप्टो का राजा यानी क्रिप्टो किंग कहकर प्रस्तुत करने का मन हुआ। एक और भी कारण है, हम अभी बिटकॉइन, इथेरियम और पाई के नोड कितने हैं वो देखेंगे। देखिए यहाँ पर आज November 2022 में इस लिंक पर बिटकॉइन के नोड दिखते हैं। कुल मिलाकर इस पृथ्वी पर बिटकॉइन के साढ़े पंद्रह हज़ार नोड अभी एक्टिव हैं। इसमें सारे बिटकॉइन के नोड आ गए। इथेरियम के दस हज़ार एक सौ अट्ठाईस नोड अभी एक्टिव हैं। नीचे दिखाया है कौन से कंट्री में कितने नोड अभी वर्किंग कर रहे हैं। और ये है पाई का डैशबोर्ड। यहाँ तकरीबन पाँच लाख नोड में से एक लाख तेरह हज़ार नोड अभी एक्टिव हैं, जिसमें से इंडिया अभी भी उन्नीसवें स्थान पर है और चाइना वाले पहले नंबर पर हैं। दोस्तों, पाई का नोड कैसे लगाना है इसका वीडियो भी हमने आसान भाषा में बनाया है। नेक्स्ट देखते हैं पाई चेन मॉल के ट्विटर हैंडल पर एक पोस्ट दिखी। यहाँ लिखा है, pi network पर एक डिसेंट्रलाइज्ड ऐप आ रही है जिसका नाम है टेल टी एल के। व्हाट्सएप जैसी इस मैसेंजर ऐप में पायोनियर्स एक दूसरे के साथ अपनी नेटिव लैंग्वेज में मैसेज सेंड कर सकते हैं, जो सामने वाले को अपनी लैंग्वेज में सीधा ट्रांसलेट होकर दिखाई देंगे। एक खुशी के समाचार ये भी हैं कि पाई चेन मॉल, जो कि पाई की ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के ऊपर एक थर्ड पार्टी वेबसाइट है, वो 10 November से विश्व के सभी देशों में बार्टर सिस्टम ओपन करने वाली है। पर फिर भी अभी इंतज़ार करके सिर्फ ऑब्जर्व करना ही उचित रहेगा। ऐसा न हो कि लालच में आकर कहीं अपने पाई जो इतने समय से इकट्ठे किए हैं उसे किसी मामूली चीज़ पाने के लिए खो डालें। आगे जानते हैं अक्टूबर में हैक हार्वर्ड नाम की इवेंट, जिसमें ये दूसरे नंबर पर जो विनर्स थे उन्होंने पाई की टेक्नोलॉजी का उपयोग करके ऐसा क्या बनाया कि वो विनर हुए।
देखिए, यहाँ हैक हार्वर्ड की ऑफिशियल वेबसाइट पर विनर्स डिक्लेयर किए हैं, जिन्हें आप शांति से देख सकते हैं। अभी दूसरे नंबर के जो विनर्स हैं, उन्होंने पाई की एसडीके यानी सिस्टम डेवलपमेंट किट के फंक्शनों का उपयोग करके एक काम की चीज़ बनाई है, जिसका उपयोग खेत खलिहानों में होगा। यहाँ इस लिंक में पूरा कंसेप्ट समझाया है। ड्रोन की मदद से ज़मीन के नीचे वाले हिस्से का डेटा एकत्रित होगा, जिससे कार्बन ऑफसेट का कैलकुलेशन होगा। ड्रोन में एक सेंसर भी लगा हुआ है, जिससे पानी की गुणवत्ता की गणना होगी। भविष्य में ड्रोन में रिमोट सेंसिंग उपग्रहों की तरह माइक्रोवेव का उपयोग करके मिट्टी की नमी का पता लगाने की क्षमता भी होगी। इसमें सारा डेटा पाई की ब्लॉकचेन में आसानी से मैनेज कर सकते हैं। ये प्रैक्टिकल करके दिखाया है। है ना ज़बरदस्त चीज़। दोस्तों, ऐसा तो कई सारे प्रोजेक्ट बनेंगे जिसकी हम अभी कल्पना भी नहीं कर सकते। जो कर सकते हैं वो है सिर्फ पाई का माइनिंग, और वो भी करने में अब रस नहीं रहा तो पाई को भी आपकी फाइनेंशियल परिस्थिति बदलने में कोई रस नहीं रहेगा। अभी भी जागरूक होने की ज़रूरत है। पाई आपके लिए ज़मीन, जायदाद, सोने, चांदी जैसी संपत्ति बन सकता है, पर बनाना आपके हाथ में है। अभी भी हर महीने कम से कम दस पाई तो बना ही सकते हैं, जिसकी कीमत दस साल बाद कितनी होगी ये खुद गिन लीजिए। तो पाई वॉलेट में लाने के लिए उसके स्टेप कंप्लीट करते रहें, पाई के साथ अपडेट रहें, नया नया जानते रहें और मस्त रहें। meeta mitra से जुड़े रहें। मेरा मित्र meeta mitra. जय हिंद, जय भारत।